नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। शिवसेना, एनसीपी और congress ने मांगा राज्यपाल से मिलने का समय। जी हां, महाराष्ट्र में सरकार को लेकर जारी मंथन के बीच शिवसेना, एनसीपी और congress के नेताओं ने राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से शनिवार को मिलने का समय मांगा है। यह समय राज्य में किसानों की स्थिति के बारे में चर्चा करने के लिए मांगा गया है। इससे पहले एनसीपी नेता नवाब मलिक ने कहा है कि मुख्यमंत्री शिवसेना का ही होगा। इससे पहले शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र का अगला सीएम शिवसेना से ही होगा। एनसीपी नेता नवाब मलिक ने कहा कि सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि शिवसेना का सीएम होगा क्या। सीएम के पद को लेकर ही शिवसेना और बीजेपी के बीच विवाद हुआ था, तो निश्चित रूप से सीएम शिवसेना का ही होगा। उन्होंने कहा कि शिवसेना को अपमानित किया गया है, उसका स्वाभिमान बनाए रखना हमारी जिम्मेदारी बनती है। सबरीमाला मंदिर जाने वाली महिलाओं के लिए नहीं दी जाएगी कोई सुरक्षा। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को सबरीमाला में सभी आयु वर्ग की महिलाओं के प्रवेश के मामले को दायर करने वाली पुनर्विचार याचिका को बड़ी बेंच को सौंप दिया है। ऐसे में केरल की वाम सत्ताधारी सरकार ने शुक्रवार को कहा कि मंदिर में प्रवेश करने वाली सभी महिलाओं को सुरक्षा देने का कोई प्लान नहीं है। राज्य में मंदिर से जुड़े मंत्री काडाकम्पाला सुरेंद्रन ने कहा कि सरकार महिलाओं को गेट तोड़कर मंदिर में घुसने के लिए प्रोत्साहित नहीं करेगी। तिरुवनंतपुरम में सुरेंद्रन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर कहा कि मंदिर को यथास्थिति में बनाए रखा जाए, सरकार शांति चाहती है। प्रदूषण पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सिर्फ वाहनों से नहीं होता है प्रदूषण, ऑड इवन कोई स्थायी समाधान नहीं। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा कि प्रदूषण संकट से निपटने के लिए दिल्ली में एयर प्यूरीफायर टावर लगवाने के लिए एक रोड मैप तैयार करे। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार से कहा कि आज दिल्ली में एक्यूआई लेवल तकरीबन 600 है, ऐसे में लोग कैसे सांस लेंगे। दिल्ली सरकार की ओर से सीनियर एडवोकेट मुकुल रोहतगी ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि अगर ऑड इवन की स्कीम से दोपहिया वाहनों को बाहर न रखा जाए तो मदद मिल सकती है। अगर दोपहिया वाहनों को इससे बाहर न रखा जाए तो दिल्ली के हालात में सुधार हो सकता है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि कार प्रदूषण स्तर में तीन प्रतिशत का योगदान दे रहे हैं और बाकी सभी वाहनों ने इसमें अट्ठाईस प्रतिशत का योगदान दिया है। आईएनएक्स मीडिया केस में चिदम्बरम की जमानत याचिका हाई कोर्ट ने खारिज की। जी हां, आईएनएक्स मीडिया मामले में congress नेता पी चिदम्बरम को हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली है। दिल्ली हाई कोर्ट ने चिदम्बरम की जमानत याचिका खारिज कर दी है। न्यायमूर्ति सुरेश कैत ने चिदम्बरम और प्रवर्तन निदेशालय की दलीलें सुनने के बाद जमानत याचिका को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने 8 नवंबर को अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था। congress के चौहत्तर वर्षीय नेता ने यह कहते हुए जमानत का अनुरोध किया कि साक्ष्य दस्तावेजी प्रवृत्ति के हैं और ये जांच एजेंसियों के पास हैं, इसलिए वह उसमें छेड़छाड़ नहीं कर सकते।
दिल्ली में ऑड इवन फिर से लागू होगा या नहीं, सोमवार को होगा इसका फैसला। जी हां, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मैं दिल्ली के लोगों को ऑड इवन को सफलतापूर्वक लागू करने के लिए बधाई देता हूं। उन्होंने कहा कि लोगों ने इसमें काफ़ी सहयोग किया। उन्होंने कहा कि हम दिल्ली की जनता पर दोबारा से ऑड इवन नहीं थोपना चाहते हैं। अगर दो दिनों में हवा में सुधार होता है तो दोबारा से ऑड इवन लागू नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इस पर आखिरी फैसला सोमवार सुबह को होगा। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में 30 लाख वाहन हैं और ऑड इवन लागू होने से आधे वाहन सड़क पर उतरते हैं। उन्होंने कहा कि पड़ोसी राज्य में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी पराली जलाने का काम जारी है। हाँ, हरियाणा में थोड़ा कम हुआ है, लेकिन पंजाब से पराली का प्रदूषण बढ़ा है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में कूड़े में आग लगाने से रोकने के लिए 300 टीमें बनाई गई हैं। शरद पवार ने कहा, गठबंधन की बनेगी सरकार, मुलाकात के लिए राज्यपाल से मांगा वक्त। जी हां, एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना, एनसीपी और congress की सरकार बनेगी और यह पूरे पाँच साल चलेगी। बताया जा रहा है कि 17 नवंबर को राज्य में सरकार बनाने का ऐलान किया जा सकता है, क्योंकि इसी दिन बाला साहेब ठाकरे की पुण्यतिथि है। इसी बीच एनसीपी ने साफ कर दिया है कि राज्य में अगला मुख्यमंत्री शिवसेना का ही होगा। वहीं शिवसेना, एनसीपी और congress के नेताओं ने किसानों की समस्याओं पर चर्चा करने के लिए राज्यपाल से शनिवार को मुलाकात करने का वक्त मांगा है। बंद हो सकती हैं तीन बड़ी टेलीकॉम कंपनियां, 70 करोड़ से अधिक ग्राहकों पर होगा इसका असर। जी हां, दिग्गज टेलीकॉम कंपनियां वोडाफोन आइडिया और भारती एयरटेल बंद हो सकती हैं। ऐसे में करोड़ों ग्राहकों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। हाल ही में समायोजित सकल राजस्व यानी एजीआर पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा लिए गए फैसले के बाद से कंपनियों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसी वजह से दूसरी तिमाही में कंपनियों को कॉर्पोरेट इतिहास में अभी तक का सबसे बड़ा तिमाही घाटा हुआ है। कंपनियों को कुल चौहत्तर हजार करोड़ रुपए का घाटा हुआ है। इसी सप्ताह आदित्य बिरला समूह ने कहा था कि अगर सरकार समायोजित सकल राजस्व को लेकर उनचालीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की देनदारी पर बड़ी राहत नहीं देती तो वह कंपनी में और निवेश नहीं करेगा। ऐसे में वोडाफोन आइडिया दिवालिया हो जाएगी।